दोस्तो आज मैं आपके लिए धर्ती पर रहने वाले पांच ऐसे अजीवो गरीब जानबर लेके आया हूँ जिने देखकर हर कोई चौक जाएगा क्यूंकि इनके जैसे बिचेतरे जानबर साहेदी कोई देखा होगा इसे लिए वीडियो को लास तक जरूर देखना दोस्तो दरूर कर लीजिए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं नमबर एक द बुलेट एंट दोस्तो दुनिया में पाये जाने वाली सबसे बड़े चीटी द बुलेट एंट के नाम से हम लोग जानते हैं और यह हमारे लिस्ट में पैचान के बज़े से नहीं बलकि यह अपने ज 10 गुना ज्यादा दर्थ आपको मैसूस हो और इसके इलाबा इसको 24 हावार एंड भी कहते हैं क्यूंकि इसके काटने से आपको 24 घंडे तक दर्थ मैसूस होगा और इन चीटियों के ग्रूप में आप 50 से भी ज्यादा मेंबर्स पा सकते हो और यह चीटिया अपनी सेफ के बज़े से एक बदबुदार तरल पदर्थ छोड़ते हैं जिसके बज़े से बाकी जानवर इससे दूर भागते हैं नमबर दो ओगरेफेस्ट स्पाइडर दोस्तों इस मकडी को सबसे पहले साल 850 में खोजा गया था जिसके पैर काफी लंबे और आखे बड़े हुआ करते हैं इसके सबसे खास बात यह है कि यह अपने शिकार को इस तरह से फसाता है कि यह अपने जाल कुछ अलग तरह से बनाता है जिसे अपनी आगे के पैरों पर तब तक इंतजार करता है जब तक कोई शिकार इसके नजदीक ना आ गया हो इसके नजदीक कोई अगर शिकार इस और उसको आसानी से शिकार करते है दोस्तो ये कीरा दिखने में बहुत ही प्यारा लगता है लकिन यदि आप इसे एक बार छूलेंगे तो आपके लिए ये बहुत खतरनाक साबित हो सकता है क्योंकि ये अपने शरीच से बहुत ही अजीब तरह के जहर छोड़ सकता है खतरना कहा जाए तो कोई गलती नहीं होगा क्योंकि ये इनसान के शरीर पर छोटे-छोटे छेद बनाकर अंदर घुस जाता है और फिर कुछ दिनों तक ये शरीर के अंदर ही रहते है ये कीरा इनसान का मास खाकर जीवित रहता है इस खतरना कीरा के वज़े से इनसान का मौद भी हो सकता है इस बीमारी का खोच सबसे पहले ऑस्टलिया में हुआ था अब ये पुड़े वर्ल्ड में चा गये है साल 2015 में एक वेक्ती ने इस कीरे का वीडियो बनाया था जो की बहुत ही वाइरल हुआ था आप दे सकते हैं ये कीरा अपने मूँ से स्पाइडर मन जैसा जाल बिछा रहा है दोस्तो ये कीरा अगर आपको किसी भी जगा में दिखाए दे हो तो आप उसके सामने बिल्कु भी मत जाना क्यूंकि इसकी मूँ से जो वल्गम जैसे स्पीट निगा रहा है ये बहुत ही खतरनाख है जो कि आपके शरीर पर लगने से आपका पहला इसस भी हो सकता है दोस्तो ये वीडियो कैसा लगा आप हमें जरूर कॉमेंट करके बताईए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा धन्यवाद